असलाम अलेकुम स्टूरेंट्स मैं आज आपको ये बताऊंगा जो वर्डप्रेस जो website होती है कोई भी website होती है फार एक्जेंपल मेरे पास ये एक website है ठीक है जिसका नाम addpanel.com इसके उपर हम WordPress को कैसे install कर सकते हैं तो इसके एक control panel होता है तो हम ये control panel open करते हैं control panel open करने के लिए जस्ट आपको website के आगे c panel लिखना होता है ठीक है c panel लिखने के बाद आपके पास username password आ जाता है ठीक है आप username password इंटर करें तो आप इस तरह c panel के अंदर आ जाती है ठीक है next मैं इस website को open कर लेता हूँ और अभी इसके उपर देखें students कुछ भी नहीं है तो हम क्या करेंगे हम सबसे पहले जाएंगे file manager के अंदर और ये हमारा public html select है हम upload में जाते हैं upload में जाने के बाद हम choose file करेंगे और wordpress को download करेंगे ठीक है wordpress देखते हैं हमारे पास wordpress है या नहीं हमारे पास wordpress नहीं है तो wordpress download करने के लिए अब अब ज़स्ट वर्ड लिके wordpress तो आपके पास ये सबसे पहले आ गया है आप इसको download कर सकते हैं ये download कर लें तो ये students ये download होना start हो गए ये नीचे ठीक है ये मारे पास wordpress download हो चुक है हम यहां पर जाएंगे यहां से हम wordpress को download करेंगे download के option में जाके wordpress को देखते हैं तो ये मारे पास wordpress हो गए इसको ड्रेक्ट आप इंस्ट्रॉल करें को इस पर ये थोड़ा time लगाएगा जी students मैंने ये थोड़ी देर के लिए वीडियो रुकिए दिए देखें आपके पास wordpress install हो चुक है अब हम यहां पर आजाते हैं इस जागा पे यहां पर public html पे इसको click करेंगे तो ये देखें कि आपके पास ये zip की file बनी wordpress 8.32 MB का ये download हो चुक है ये अपरोड हो चुक है अब हम इसको क्या करते हैं हम right button क्लिक करके extract करते हैं इसको ठीक है और extract file कर देते है तो ये close करेंगे तो हमारे पास ये उपर एक folder आगा है wordpress का हम इसको double click करके open करेंगे अब हमने क्या करना है अब हमने select all करना है तो हमारे पास ये जितनी files हैं ये सारी select हो जाएंगे सारी select हो जाएंगी तो हम क्या करेंगे हम किसी folder को पकड़ के public html के उपर इसको रख देंगे तो क्या होगा कि हमारे पास इसको click करेंगे तो wordpress की सारी files main html के file में folder में आजाएंगी अब हम यहां पे चेक करते हैं कि हमारे पास इस पर क्या effect हुआ है अब भी ये देखें कि हमारे पास ये wordpress install हो गया है ठीक है लिके अब भी हो कह रहा है कि मज़ीद installation करनी है तो इसके लिए हमें database account बनाना पड़ेगा इस चेकब पे file manager के अंदर हमारा काम खत्म हो गया अब हम आ जाते हैं database के अंदर ये है mysql databases यहां आप किसी भी नाम से database बना सकते है suppose इमरान create back फिर हम एक admin बनाएंगे मसलान मैं कुई भी एक नाम दे देता हूँ admin इसका एक user ने password दे देता हूँ ठीक है create कर दूँगा इसको create करूँगा तो अभी भी ये ने चलेगा अभी हम ही क्या करना है कि अभी हम इस जगा पे आएंगे ये जो जगा है add user to a database इसमें आपके पास user भी आ रहा है और इसमें database भी आ रहा है ठीक है और अभी जो हमने बनाया है वो admin user है और यहां पे इमरान के नाम से बनाया है ठीक है database admin user है हम इसको add करेंगे और select all manage changes make changes ठीक है अब हमने क्या करना है कि अब हम wordpress को install कर सकते हैं यानि कि हमें इंस्टाल करने के लिए continue पे क्लिक करें let's go इस जगा पे हमने क्या करना है कि वो कह रहा है database का नाम दें तो हमारे पास database का जो name वो आ रहा है वो यह वाला है इसको हम copy paste करते है next आप के पास आ रहा है user name user name हम यह वाला दे दे और password जो उस चगा मैंने रखा था ठीक है आप अपना कोई password रख सकते हैं suppose मैंने यह अपना नमबर रखा था आपने इस चीज़ को और इनको नहीं जेड़ना submit कर दे अब वो बता रहा है कि आप run the install यानि wordpress install कर सकते हैं ठीक है install करने के लिए आप website का title दे दे कोई भी ठीक है online free blog यह आप user name दे दे यह आप कोई भी password दे दे मजीद इसको strong कर सकते हैं और इस अगा पर आप email दे दे और install करते हैं इसको मैं बन कर देता हूँ तो यह देखे students आपके सामने कि wordpress हमरा install हो चुका है ठीक है अब website को चेक करना चाहिए तो आपके पास जो इसकी default theme में ठीक है वो आ गई है थैंक यू वेरी मैच students नेक्स टूरियल दा के लिए अजाज़त दीजिएगा अला हफिस